मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि नीट 22 की एग्जाम में आप एक अच्छा स्कोर गेन करें, एक जोश के साथ एग्जाम दें और रिजल्ट की टेंशन न करते हुए बेहतर करने की कोशिश करें। जय हिंद बच्चों। आज इस वीडियो में हम नीट 22 एग्जाम dress code के बारे में बात करेंगे कि 17th July 22 को क्या पहनकर जाना है और क्या नहीं पहनना है। तो इस साल एग्जाम में 18 लाख स्टूडेंट अपीयर होंगे, जिनमें अप्रोक्स 15 लाख स्टूडेंट ड्रॉपर हैं और near by 3 lakh student fresher होंगे। तो जो स्टूडेंट ड्रॉपर हैं, जो नीट 21 का, नीट 2020 का एग्जाम दे चुके हैं, उनको तो ड्रेस कोड के बारे में मालूम है। जो ड्रेस 21 में पहनी थी या फिर 2020 में पहनी थी, वही ड्रेस पहन सकते हैं, क्योंकि नीट 22 में ड्रेस कोड को लेकर कोई चेंजेस नहीं है। ड्रेस के लिए जो रूल 21 में, 20 में, 19 में थे, वही रूल से 22 के लिए हैं। तो मेरे ख्याल से ड्रॉपर स्टूडेंट को तो ड्रेस कोड को लेकर कोई डाउट नहीं होगा। अब जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं और पहली बार नीट का एग्जाम दे रहे हैं, उनको मैं बताना चाहूंगा कि ड्रेस को लेकर ज्यादा टेंशन ना लें, सिंपल ड्रेस पहने। मेल और फीमेल कैंडिडेट से हाफ स्लीव शर्ट या टी शर्ट पहन सकते हैं, फुल स्लीव शर्ट या टी शर्ट अलाउ नहीं है। इसके अलावा नॉर्मल ट्राउजर यानी पैंट पहन सकते हैं, आप जींस भी पहन सकते हैं, मगर आपकी ड्रेस में बिग बटन्स नहीं होने चाहिए। जींस में बिग पॉकेट्स होते हैं, जैसे फीते लटकते रहते हैं, तो ऐसे कपड़े पहनने से बचें आप। आप एक सिंपल ड्रेस पहने, लाइट क्लॉथ पहनना अलाउ नहीं है, लोअर पहन सकते हैं, शूज और सॉक्स अलाउ नहीं है, इसलिए आप स्लीपर पहन लें, यही सबसे बेस्ट है। इसके अलावा आप लो हील से सैंडल भी पहन सकते हैं। अगर कोई कैंडिडेट कल्चरल और कस्टमरी ड्रेस यानी कि पारंपरिक ड्रेस पहनकर जाना चाहता है, जैसे जो मुस्लिम गर्ल्स कैंडिडेट हैं बुर्का पहन के जाना चाह रहे हैं, या जो सिख कैंडिडेट हैं पगड़ी कृपाण पहन के जाना चाहते हैं, तो वो वन आवर्स पहले एग्जाम सेंटर पर पहुंचे। जैसे लास्ट एंट्री डेढ़ बजे है तो वो एटलीस्ट साढ़े बारह बजे तक एग्जाम सेंटर पर पहुंच जाएं, ताकि प्रॉपर चेकिंग हो सके और उनको एंट्री के लिए कोई प्रॉब्लम ना हो।
Girls candidate leggings, lowers, salwars ये पहन सकते हैं। ऑर्नामेंट्स यानी जो आभूषण हैं वो बिल्कुल अलाउ नहीं है, जैसे झुमके, नोज रिंग, ब्रेसलेट, अंगूठी, यानी कोई भी मेटेलिक आइटम ना पहने, ये घर पर ही उतार कर जाएं। सिंपल हेयर बैंड यूज करें जो मेटेलिक ना हो। तो बच्चों, वीडियो के अंत में यही कहना चाहूंगा कि 17th July को आप सिंपल सी ड्रेस पहने, जैसे पैंट शर्ट चप्पल पहने तो ये और भी अच्छा है, क्योंकि आपकी काबिलियत आपकी ड्रेस से नहीं आपकी मेहनत से मालूम चलेगी। एनटीए के इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अकॉर्डिंग लॉन्ग स्लीव्स के साथ लाइट क्लॉथ अलाउ नहीं है और शूज अलाउ नहीं है। एनटीए ने अपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में ऐसा कुछ भी ड्रेस कोड स्पेसिफाई नहीं किया है कि आप ये ड्रेस पहनकर आएं। मैं हर साल एग्जाम सेंटर पर विजिट करता हूं और वहां की कौन-कौन सी ड्रेस वहां पर अलाउ हैं, कहां-कहां स्टूडेंट को क्या प्रॉब्लम आती है, उसी के अकॉर्डिंग मैंने ये वीडियो तैयार किया है। अभी जल्द ही नीट के एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएंगे और जैसे ही ये एडमिट कार्ड रिलीज होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। फिर इसके अलावा उसमें क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस होंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो वेट करते हैं अभी एडमिट कार्ड का, तब तक आप अच्छी तरह तैयारी करें, मेहनत करें। ये है बचा हुआ समय आपके रिवीजन के लिए है, यह आपके लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। अ, मैं ईश्वर से फिर से कामना करता हूं कि आपका नीट 22 की एग्जाम में अच्छा स्कोर आए। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।